आप सुबह उठते ही सबसे पहले क्या करते हैं? अपने दांत मांजते हैं? इसके लिए हम जिस टूथब्रश और टूथपेस्ट ट्यूब का इस्तेमाल करते हैं या फिर बाल्टी और साबुनदानी, ये सभी चीजें अक्सर प्लास्टिक की ही बनी होती हैं। पर क्या आप जानते हैं कि प्लास्टिक किसी एक प्रकार का नहीं होता? प्लास्टिक की बोतल पर बने इस चिन्ह को देखें और कंटेनर पर बने इस चिन्ह को भी देखें। यह चिन्ह महत्वपूर्ण है, लेकिन इसका क्या मतलब है? आइए जानें। आपको ये सुनकर आश्चर्य होगा कि प्लास्टिक सात विभिन्न प्रकार के होते हैं और प्रत्येक प्रकार को एक विशिष्ट संख्या से पहचाना जाता है। प्लास्टिक का पहला प्रकार पॉलीथिलीन टेरेफ्थेलेट है, पीईटी या पीईटीई। इसे संख्या एक से दर्शाया जाता है। इसका उपयोग आमतौर पर एकल उपयोग बोतल बंद पानी या शीतल पेय के लिए किया जाता है। ऐसी वस्तुओं का दोबारा इस्तेमाल करना हमारे स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो सकता है। लेकिन कुछ पीईटी प्लास्टिक वस्तुओं का उपयोग कई बार किया जा सकता है। लेबल को ध्यान से पढ़ें। पीईटी प्लास्टिक का पुनर्चक्रण करना यानी रिसाइकल करना आसान है। इसे छोटे टुकड़ों में काटा जाता है और इनसे फिर से प्लास्टिक की एक नई बोतल बनाई जाती है। दूसरे प्रकार का प्लास्टिक हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन है, HDPE। यह संख्या दो से दर्शाया जाता है। इस प्लास्टिक का उपयोग अक्सर पेन, शैम्पू की बोतल और उन बोतलों को बनाने के लिए किया जाता है जिनमें कांच और फर्श क्लीनर रखे जाते हैं। यह प्लास्टिक के सबसे सुरक्षित रूपों में से एक माना जाता है। HDPE plastic को दोबारा उपयोग किया जा सकता है और एक बार नहीं, इसे आसानी से 10 बार पुनर्चक्रित यानी रिसाइकल किया जा सकता है। आपने पीवीसी पाइप के बारे में सुना होगा या इसका इस्तेमाल किया होगा। इस प्रकार के प्लास्टिक का उपयोग आमतौर पर निर्माण और नल साजी प्लम्बिंग में किया जाता है। पीवीसी का संक्षिप्त रूप है पॉलीविनाइल क्लोराइड। यह संख्या तीन से दर्शाया जाता है। यह बहुत खतरनाक प्लास्टिक है और गर्मी के संपर्क में आने पर जहरीले पदार्थों को मुक्त करता है। पीवीसी प्लास्टिक से बने वस्तुओं को रिसाइकल नहीं किया जा सकता और इसीलिए ये पर्यावरण के लिए अच्छे नहीं होते हैं। किराने की थैलियां या वो प्लास्टिक जिनका हम कार कवर के रूप में उपयोग करते हैं, चौथी प्रकार के प्लास्टिक है। इन्हें लो डेंसिटी पॉलीथिलीन कहा जाता है, LDPE। LDPE plastic को दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। वैसे तो इस प्रकार के प्लास्टिक का काफी ज्यादा उपयोग किया जाता है, पर उसमें से बहुत कम मात्रा को रिसाइकल किया जा सकता है। जरा सोचें कि LDPE plastic के उपयोग के कारण हम कितने टन अपशिष्ट कचरा बनाते हैं। प्लास्टिक कचरे के कारण प्रदूषण को कम करने के लिए इस तरह के प्लास्टिक का उपयोग कम करना बहुत महत्वपूर्ण है। हमने देखा कि प्लास्टिक की पानी की बोतलें टाइप वन पीईटी प्लास्टिक से बनी होती हैं।
लेकिन बोतल के ढक्कन किस चीज़ से बने होते हैं? पांचवें प्रकार का प्लास्टिक है पॉलीप्रोपिलीन पीपी। यह संख्या पाँच से दर्शाया जाता है। पॉलीप्रोपिलीन प्लास्टिक हल्का होता है और ऊष्मा प्रतिरोधी भी। इसका उपयोग बोतलों के ढक्कन, प्लास्टिक स्ट्रॉ और आइसक्रीम कप बनाने के लिए किया जाता है। इसे पुनः उपयोग के लिए सुरक्षित माना जाता है, लेकिन फ़िलहाल केवल तीन प्रतिशत पीपी प्लास्टिक को रिसाइकल किया जाता है। प्लास्टिक का छठा प्रकार है पीएस, पॉलीस्टाइरीन। एक सस्ता, हल्का और आसानी से बनने वाला प्लास्टिक है जिसको विभिन्न प्रकार से उपयोग किया जाता है। पॉलीस्टाइरीन का उपयोग डिस्पोजेबल फोम के कप, सीडी और डीवीडी की पैकेजिंग आदि के लिए किया जाता है। लेकिन पॉलीस्टाइरीन को रिसाइकल करना मुश्किल है, इसीलिए इसका उपयोग कम से कम करना चाहिए। अन्य सभी प्रकार के प्लास्टिक को एक साथ संख्या सात से दर्शाया जाता है। यह श्रेणी को अन्य कहा जाता है। इसका उपयोग विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक उत्पादों को बनाने के लिए किया जाता है। उदाहरण के लिए साइन बोर्ड, नायलॉन की रस्सियां आदि। इस प्रकार के प्लास्टिक को भी रिसाइकल करना मुश्किल है। अब आप जान गए होंगे कि तीन तीरों के त्रिकोण का चिन्ह पुनर्चक्रण को दर्शाता है और इसके अंदर की संख्या हमें बताती है कि वस्तु किस तरह के प्लास्टिक से बनी है और वो किस हद तक पुनर्चक्रित यानी रिसाइकल की जा सकती है।
चलिए सात प्रकार के प्लास्टिक को दोबारा देखें। पहला प्रकार पीईटी या पीईटीई, रिसाइकल करना आसान। दूसरा प्रकार एचडीपीई, दस बार रिसाइकल किया जा सकता है। तीसरा प्रकार पीवीसी, इसे रिसाइकल नहीं किया जा सकता। चौथा प्रकार एलडीपीई, इसका एक प्रतिशत से भी कम रिसाइकल किया जा सकता है। पांचवा प्रकार पीपी, इनमें से केवल तीन प्रतिशत को ही रिसाइकल किया जा रहा है। छठा प्रकार पीएस, इसे रिसाइकल करना कठिन है। सातवां प्रकार अन्य, इस प्रकार का प्लास्टिक भी रिसाइकल करना मुश्किल है।
अब आपके लिए एक कार्य, अपने घर पर मौजूद विभिन्न प्लास्टिक वस्तुओं पर इन नंबरों को देखें और उनके आधार पर वस्तुओं को सात विभिन्न प्रकारों में वर्गीकृत करें ताकि यह जाना जा सके कि कौन सी वस्तुओं को रिसाइकल या दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है।